हेलो एवरीवन, प्रीवियस क्लास में मैंने आप लोगों को मिरर से रिलेटेड डेफिनेशन आपको बता दिया। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं कि अगर हमारे पास कोई मिरर है तो उसमें साइन कन्वेंशन कैसे लेंगे। साइन कन्वेंशन का मतलब जो ऑब्जेक्ट का इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है, ऑब्जेक्ट का जो मिरर के थ्रू इमेज बन रहा है, वो इमेज आपका पॉजिटिव कब होगा, कब नेगेटिव होगा, या इमेज का डिस्टेंस या ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस पॉजिटिव नेगेटिव कब लिया जाएगा, उसको हम बताने जा रहे हैं साइन कन्वेंशन। उससे पहले एक चीज़ आपको और मैं बता दूं कि इमेज जो आपका बनता है, इमेज का डेफिनेशन अगर आपसे पूछा जाए तो आप ये बताएं कि जब भी किसी ऑब्जेक्ट से लाइट रे चलता है तो रिफ्लेक्शन के बाद जिस पॉइंट पर मिलता है उस पॉइंट को नाम दिया जाएगा इमेज। जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है दो आ, आपके रेज रिफ्लेक्शन के बाद उस पॉइंट को नाम दिया जाएगा रिफ्लेक्ट इमेज। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले साइन कन्वेंशन। साइन कन्वेंशन मैंने दोनों मिरर का लेना है, एक कॉन्वेक्स का एक कॉनकेव का। अगर मैं मान लेता हूँ मेरे पास एक कॉनकेव मिरर इस प्रकार से है, इसको मैंने बाहर की तरफ इस प्रकार से पेंट कर दिया तो इसको मैं बोलूँगा कॉनकेव मिरर है। अब इस कॉनकेव मिरर में आपको मैंने डेफिनेशन ये बताया था कि अगर ये मिरर एम एम डैश है तो इसके मिड पॉइंट को नाम दिया जाएगा पोल पी, और यहाँ पे अगर इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है सी, तो इसको जब मैं पोल से मिलाऊंगा तो इस लाइन को हम नाम देंगे क्या, एक्सिस। तो इसमें साइन कन्वेंशन क्या बोला जाता है कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट ऐसा रखा है तो इमेज जब बन रहा है, ये ऑब्जेक्ट अगर है या इमेज जब भी आपका बन रहा है तो कैसे हम उसके साइन को लेंगे। तो माइंड में ये रहे जैसे हम कोऑर्डिनेट एक्सिस में ओरिजिन के लेफ़्ट जाते हैं तो आपका नेगेटिव साइन मिलता है, राइट जाने पर पॉजिटिव साइन मिलता है। ओरिजिन के अपर साइड जाने पर आपका पॉजिटिव मिलता है, लोअर साइड जाने पर नेगेटिव मिलता है। ठीक वैसे ही यहाँ पे आपका ओरिजिन की तरह काम कौन करता है, पोल। इस पोल के अगर लेफ्ट में कोई अभी वैल्यू रहेगा तो उसे पॉजिटिव बोला जाएगा, नेगेटिव बोला जाएगा। राइट में जो वैल्यू रहेगा उसे आपका पॉजिटिव बोला जाएगा। अपवर्ड डायरेक्शन में जो आपका वैल्यू रहेगा उसे पॉजिटिव बोला जाएगा और डाउनवर्ड में जो रहेगा वो नेगेटिव। मतलब इस पोल के लेफ्ट में अगर कोई वैल्यू है तो उसे बोला जाएगा नेगेटिव और इस पोल के राइट में जो वैल्यू है उसे बोला जाएगा आपका पॉजिटिव। और अगर ये बोल दिया जाए कि इस पोल के ऊपर कोई वैल्यू है, जैसे ये है तो ये बोला जाएगा पॉजिटिव, और इसके नीचे कोई वैल्यू है तो उसे क्या बोला जाएगा, नेगेटिव। चाहे इसके इधर बना हो तब भी आपका पॉजिटिव ही रहेगा, नीचे है तो आपका नेगेटिव ही रहेगा। ये माइंड में रहे कि पोल के लेफ्ट में जो वैल्यू लिया जाएगा वो नेगेटिव लिया जाएगा, पोल के राइट में जो वैल्यू रहेगा वो आपका पॉजिटिव, पोल के ऊपर जो आपका वैल्यू रहेगा वो आपका पॉजिटिव, और पोल के नीचे जो आपका वैल्यू रहेगा वो आपका क्या रहेगा, नेगेटिव। इसको बोला जाएगा साइन कन्वेंशन। अगर जा अगर आप स्फेरिकल मिरर में कॉनकेव मिरर को लेते हैं इस प्रकार से, तब के लिए भी वही तरीका होता है आपका। अगर ये पोल है तो वही तरीका होगा कि इसके ऊपर आपका क्या होगा पॉजिटिव, लेफ्ट में आपका क्या होगा नेगेटिव, राइट में आपका क्या होगा पॉजिटिव, और ये ऊपर भी पॉजिटिव, नीचे आपका रहेगा नेगेटिव, और ये नीचे रहेगा तब भी क्या रहेगा नेगेटिव। तो सीधी सी बात है, पोल के लेफ्ट में नेगेटिव, पोल के राइट पॉजिटिव, पोल के ऊपर प्लस और पोल के नीचे माइनस। ये होता है साइन कन्वेंशन। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट बताने जा रहा हूँ कि किस प्रकार से हम किसी भी ऑब्जेक्ट का इमेज का फॉर्मेशन करेंगे। मेथड क्या होगा, मतलब rules for, uh, formation of image. Rules for formation of image ये आपका क्या हो सकता है, कैसे हम इमेज को फॉर्मेशन करते समय, इमेज को बनाते समय हम क्या-क्या रूल अप्लाई करेंगे। तो रूल आपके थ्री होते हैं और तीनों आपको याद होने चाहिए। जैसे फर्स्ट रूल मैं बताता हूँ, मान लीजिए आपके पास कोई मिरर है इस प्रकार से, और इस मिरर का मान लेता हूँ ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, इसका मतलब ये पोल होगा, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये आपका यहाँ पे क्या है फोकस है। तो पहला रूल ये कहता है कि अगर हम किसी भी लाइट रे को प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेकर आते हैं तो रिफ्लेक्शन के बाद हमेशा वो आपका प्रिंसिपल फोकस से जाएगा। मतलब अगर इसके पैरेलल मैं इस प्रकार से लेकर आता हूँ तो रिफ्लेक्शन के बाद किससे होकर जाएगा, फोकस से। ये पहला रूल आप याद रखेंगे कि इमेज बनाते समय अगर आप प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कोई भी लाइट लेकर आ रहे हैं तो आफ्टर रिफ्लेक्शन आपका light goes from focus, light हमेशा किससे जाएगा, फोकस से जाएगा। ये आपका किसके लिए है, कॉनकेव के लिए। अगर आप कॉन्वे, कॉन्वेक्स के लिए बनाना चाहते हो तो आप ये कह सकते हो कि लाइट रे, जैसे ये मान लीजिए आपके पास है, इसको बोला जाएगा कॉन्वेक्स, यहाँ पे आपका इसका होगा, मान लीजिए ये पोल है, यहाँ पे इसका होगा फोकस और यहाँ पे इसका होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। लेकिन जब भी लाइट रे आएगा तो जिधर रिफ्लेक्टेड सरफेस है उधर से ही आएगा। तो इसमें ये होता है कि अगर पैरेलल आ रहा है तो रिफ्लेक्शन के बाद यहाँ पे तो एक्चुअल में आपका फोकस से जाएगा, लेकिन यहाँ पे फोकस से जाता हुआ प्रतीत होगा, मतलब अपीयर होगा, ऐसा लगेगा कि मानो किससे जा रहा है, फोकस से, लेकिन एक्चुअल में टकरा करके इस प्रकार से वापस चला जाएगा। तो ये जो आपका लाइट रे है ये आपका पीछे बढ़ाने पर किससे जाएगा, फोकस पर। मतलब कहने का या तो पैरेलल से आने वाला जो लाइट रे होगा रिफ्लेक्शन के बाद या तो फोकस से जाएगा या फोकस से जाता हुआ प्रतीत होगा। ये फर्स्ट लॉ आपका होता है, फर्स्ट रूल होता है कि पैरेलल जब हम लेकर जाएंगे तो किस प्रकार से इमेज बनेगा। सेकेंड लॉ जो आपका कहता है, सेकेंड लॉ ये है कि अगर हमारे पास कोई कॉन्वेक्स, सॉरी पहले कॉन्केव हम ले रहे हैं, मान लीजिए कोई कॉन्केव मिरर ये है, इस प्रकार से मैंने इसका बना दिया प्रिंसिपल एक्सिस, ये पोल हो गया, ये फोकस है और ये है सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो सेकेंड लॉ ये कहता है कि अगर हम इसका रेसिप्रोकल कर दें, मतलब लाइट रे को अगर हम फोकस से लेकर आएंगे तो रिफ्लेक्शन के बाद ये देखा जाएगा कि लाइट रे हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा। मतलब फोकस से आने वाला लाइट रे रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाता है। ये कॉनकेव के लिए है, अगर कॉन्वेक्स के लिए हम बनाएंगे तब भी यही बनेगा। ये कॉन्वेक्स है, ये पोल है, ये फोकस है और ये आपका क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर। हम लाइट रे को इस प्रकार से लेकर आएँ कि लगे कि मानो किसकी तरफ आ रहा है, फोकस की तरफ आ रहा है। मतलब फोकस की तरफ आता हुआ लाइट रे रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो जाता है, पैरेलल, या एक्चुअल में फोकस से आएगा तो रिफ्लेक्शन के बाद क्या हो जाएगा, पैरेलल। तो कॉन्वेक्स में प्रतीत होता है, अपीयर होता है, लेकिन एक्चुअल में आपका अगर रहेगा तो कॉन्वेक्स कॉनकेव में होगा कि लाइट रे हमेशा फोकस से आएगा, रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। तो ये दो हमें रूल याद रखने हैं कि अगर पैरेलल आएगा तो फोकस से जाएगा या फोकस से जाता हुआ प्रतीत होगा। अगर फोकस से आएगा या फोकस से आता हुआ प्रतीत होगा तो वो रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। थर्ड पॉइंट ये कहता है, थर्ड पॉइंट आपका है कि अगर हमारे पास कोई कॉनकेव मिरर है, इस कॉनकेव मिरर में अगर कोई लाइट रे इस प्रकार से आ रहा है कि वो आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करते हुए आए, अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से ऐसे पास करते हुए जा रहा है तो इसे इंसिडेंट रे बोला जाएगा, लेकिन रिफ्लेक्शन के बाद वो उसी पाथ पर लौट जाता है, मतलब उसके पाथ में कोई चेंजेस नहीं आते हैं, टकराने के बाद इसी तरीके से चलाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एंगल क्या बनता है, 90 डिग्री। क्योंकि सेंटर ऑफ कर्वेचर को अगर हम किसी भी मिरर से हम मिलाएंगे तो एंगल 90 डिग्री बनता है, और हम जानते हैं जिस एंगल पे लाइट रे आता है उसी एंगल पर जाता है, तो 90 डिग्री पर आया है तो 90 डिग्री पर ही जाएगा। इसलिए अगर कॉन, कॉनकेव मिरर लेते हैं उसके लिए अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से आता है तो उसी पाथ पर लौट जाएगा। वैसे ही अगर आप कॉन्वेक्स का बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ये आपका पोल हो गया, ये आपका है फोकस, ये आपका क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो लाइट रे को हम इस प्रकार से लेकर आएंगे, मानो किसकी तरफ आता हुआ दिखे, सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ, मतलब आता हुआ प्रतीत हो, तो टकराने के बाद, टकराने के बाद उसी पाथ पर ये भी लौट जाएगा। मतलब या तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से एक्चुअल में आए तो वो आपका कौन सा मिरर से आएगा, कॉनकेव से आएगा, और जब आता हुआ प्रतीत होगा तो कौन से मिरर से आएगा, कॉन्वेक्स से। तो कॉन्वेक्स से अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ आता हुआ प्रतीत हो रहा है, अपीयर हो रहा है लाइट रे, तो रिफ्लेक्शन के बाद उसी पाथ पे लौट जाता है। ये तीन लॉ अगर आपको आते रहेंगे तो आसानी से आप किसी भी ऑब्जेक्ट का, किसी भी लेंस के लिए इमेज का फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम इमेज को कैसे बनाएंगे ये तो सीख लिए हैं, इमेज कैसे बनता है उसका हम देखेंगे कि ऑब्जेक्ट कहाँ कहाँ पे रखा है और इमेज कहाँ पे बनेगा। Thank you.